प्रिय विद्यार्थियों नमस्कार, एजुकेशन स्कूल परिवार में आपका स्वागत है। हम पढ़ रहे थे Number System, जिसके 264 क्वेश्चन सोल्व कर लिए थे। क्वेश्चन नंबर 265, 65,815 में 5 का स्थानीय मान क्या है, यानी प्लेस वैल्यू है। देखो 65,815 प्लेस वैल्यू पूछा है, किसकी पूछा है? 5 की। तो देखो कौन से स्थान पे ये, ये इकाई का स्थान है, ये दहाई का, ये सैकड़े का और ये हजार का। किसका स्थान है ये? हजार का। तो इसका मतलब क्या है, इसकी वैल्यू 5000, हजार का है ना, और मान क्या है इसका 5, तो हजार से गुणा कर देंगे कितना हो जाएगा 5000। या जिस जिस भी अंक का स्थानीय मान पूछा जाए वो अंक लिखो 5, उसके बाद जितने भी अंक हैं उसके नाम की शून्य लगा दो। कितने अंक हैं? 1 2 3, तो 3 शून्य लगा दो, क्या होगा 5000। ये क्या है इसका स्थानीय मान। देखो कैसे है तो मैं बता देता हूं आपको। ये क्या है संख्या 65,870, 817, इकाई का अंक क्या है 7, तो इसकी वैल्यू कितनी होगी 7, वैल्यू भी 7 है इसकी। ये क्या है दहाई का अंक, यानी इसको 10 से गुणा, ये 1 से गुणा होता है, ये 10 से गुणा दहाई का अंक। तो ये कितना है 1 गुणा 10 10, ठीक है। ये क्या फिर सैकड़े का यानी 100, तो ये 100 से गुणा होगा, 8 गुणा 100 यानी 800। दूसरे शब्दों में कह सकते हैं जिसके बाद जितने अंक उतने ही शून्य, तो कितने अंक है 2, तो 8 के बाद 2 शून्य। फिर क्या है 5, और 5 के बाद कितने अंक है 1 2 3, 3 शून्य। वैसे भी इकाई दहाई सैकड़ा हजार, हजार के स्थान पे है तो कितना हो जाएगा 5000। फिर ये है 10,000 के स्थान पे, और 10,000 को कितने से गुणा करेंगे 6 से, कितना हो जाएगा 60,000। या 6 के बाद कितने अंक उतने शून्य, 1 2 3 4। अब जोड़ के देखो क्या आएगा 7 1 8 5, वही संख्या की ना सेम। तो इसकी वैल्यू कितनी है, 5 का स्थानीय मान कितना है 5000। यानी वो अंक लिखो, उसके बाद जितने भी अंक हैं उसके नाम के शून्य लिखो, वही उसका क्या होगा स्थानीय मान, यानी क्या होगा 5000। ठीक है। और देख लो इसमें पूछा जाए 1 का स्थानीय मान पूछता तो क्या हो जाएगा 1, और कितने अंक उसके बाद 1, तो 1 शून्य लगा दो। इसमें 8 का पूछता तो लिखो 8, और कितने अंक हैं इसके बाद 1 2, 2 शून्य लगा दो। ये इसका स्थानीय मान है। ठीक है, समझ पाए? तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा 5000, option C. Question number 266, 0.13569 में 5 का स्थानीय मान क्या है, यानी प्लेस वैल्यू क्या है भाई। अब की बार क्या है दशमलव वाली संख्या का स्थानीय मान। पहला सिंपल क्वेश्चन था, आपकी बार दशमलव वाली संख्या, तो इसका कैसे निकालें, हर टाइप का एक क्वेश्चन आपको मिलेगा। तो देखो किसका पूछा है 5 का, तो क्या लिखेंगे 5, जो पूछा जाए वो अंक लिखो। दशमलव है, सिंपल होता तो क्या करते, मान लो दशमलव यहाँ पे नहीं था पिछले क्वेश्चन में, तो दशमलव के बाद जितने भी अंक है उतने शून्य लगा दो, यानी एक दो, दो शून्य लगा देंगे, पाँच सौ हो जाता है इसका आंसर। लेकिन अब के बाद दशमलव है तो कैसे करेंगे, देखो दशमलव हटाएंगे तो दशमलव के नाम का क्या होता है भाई, एक। उसके बाद ये देखो पाँच कौन से नंबर पे है, एक दो तीन, तीसरे नंबर पे है तो तीन शून्य लगा दो। चौथे नंबर पे है तो चार शून्य लगा दो। मान लो इसमें पूछता तीन का स्थानीय मान, तो तीन इसका आंसर तो हमारा ये हो जाएगा, ये है दूसरा, या इसको ऐसे भी लिख सकते हैं भाई, यदि दशमलव में लिखा हुआ है तो एक दो तीन, तो तीन अंकों के बाद दशमलव लगा दो भाई, नीचे तीन शून्य है, यानी पाँच एक दो तीन, इसका आंसर ये भी हो सकता है। जो भी ऑप्शन में हो, ये भी ठीक है और ये भी ठीक है। मान लो तीन का पूछता दशमलव वाली संख्या में, तो क्या करेंगे, तीन लिखेंगे बटा में दशमलव है बटा में एक, दशमलव के बाद जो पूछा गया अंक कौन से नंबर पे है, एक दो, दो दूसरे नंबर पे है तो दो शून्य लगा दो, ठीक है, तीन बटा सौ, या दो अंकों के बाद दशमलव लगा दो, ये हो जाएगा जीरो पॉइंट जीरो थ्री। समझ पाए, ये दशमलव वाली, दशमलव वाली संख्याओं का स्थानीय मान है। हमारा आंसर हो जाएगा पाँच बटा हजार, option A. Question number two sixty seven, तीन लाख अड़सठ हजार सात सौ पैंसठ में छः के स्थानीय मानों में कितना अंतर है? तो देखो भाई संख्या क्या है, तीन हजार, तीन लाख अड़सठ हजार सात सौ पैंसठ में छः के स्थानीय मानों में कितना अंतर है। तो छः देखो भाई इसमें दो बार आया है, तो पूछा कितना अंतर इनके स्थानीय मानों में, इनके स्थान के मानों में कितना अंतर है। तो इसका देखो क्या बताया था स्थानीय मान निकालने का तरीका, जो पूछा जाए वो अंक लिखो और उसके बाद कितने शून्य हैं वो लिख, सॉरी उसके बाद कितने अंक हैं, कितने अंक हैं एक, ठीक है, दाईं तरफ कितने अंक हैं, कितने अंक हैं एक, तो एक शून्य लगा दो, यानी इसका मान है साठ, ये साठ है, पाँच ये है पैंसठ, जुड़ेगा तो यहाँ संख्या कितनी हो जाएगी पैंसठ। दूसरा छह देखो कहाँ पे है ये, तो अंक लिखेंगे पूछा गया अंक, उसके दाईं तरफ कितने अंक हैं उतने शून्य लगा दो, एक दो तीन चार, छह भी काउंट करेंगे भाई, एक दो तीन चार, टोटल कितने अंक हैं चार, तो चार शून्य लगा दो। दोनों में अंतर पूछा है तो बड़ी संख्या में से छोटी संख्या घटा दो, इसमें से साठ घटा दो, ये साठ, ठीक है, जीरो चार नौ नौ पाँच, कितना अंतर है उनसठ हजार नौ सौ चालीस का, option D. Question number two sixty eight, बत्तीस हजार पाँच सौ चौंसठ के किसी दो स्थानीय मानों का सबसे बड़ा अंतर क्या होगा? इस संख्या क्या हमारी बत्तीस हजार पाँच सौ चौंसठ, कि किसी दो स्थानीय मानों का सबसे बड़ा अंतर क्या होगा। तो देखो भाई, सबसे छोटा स्थानीय मान किसका आएगा? कम, इकाई का अंक जो भी है, और सबसे बड़ा जो बाईं तरफ से अंक है वो, यानी इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, दस हजार के स्थान पे है या लाख के स्थान पे है, इन बाईं तरफ का जो अंक है उसका स्थानीय मान सबसे ज़्यादा होगा और दाईं तरफ है उसका सबसे कम होगा। तो देखो इसका मान क्या होगा? चार। इसके दाईं तरफ जितने भी अंक हैं उतने शून्य लगा दो, दाईं तरफ कोई अंक है नहीं, इसका मतलब इसका मान क्या है? चार। सबसे बड़ा अंतर पूछा है तो इसका निकालेंगे कि सबसे ज़्यादा इसी का आएगा, लिखो तीन, और दाईं तरफ जितने भी अंक हैं उतने शून्य लगा दो, एक दो तीन चार। ठीक है, अंतर करना है तो तीस हजार में से चार घटा दो, छः नौ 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 दो, उनतीस हज़ार नौ सौ छियानवे। कितना अंतर होगा? उनतीस हज़ार नौ सौ छियानवे, option A. Question number two sixty nine, सत्ताईस हज़ार नौ सौ पैंतालीस में सात का जातीय मान क्या है? सत्ताईस हज़ार नौ सौ पैंतालीस। अब की बार क्या है पूछा जातीय मान, और किसका? सात का। पहले क्या था? स्थानीय मान यानी प्लेस वैल्यू। भाई कोई भी चीज़ की वैल्यू हर जगह बदल जाती है ना, ठीक है। भाई मान लो हम कोई चिप्स की पैकेट खरीद रहे हैं, वो बस में खरीदेंगे कहीं तो वो दस रुपये में मिल जाएगी, वहीं कहीं ट्रेन में एसी कोच में खरीदेंगे वो बीस की मिलेगी, और वही फ्लाइट में खरीदेंगे तो पचास की, क्योंकि उस स्थान की वैल्यू अलग अलग। वही बात चाहे हम नॉर्मल जगह पियेंगे दस की मिल जाएगी, कहीं अच्छे होटल पे बैठ के पियेंगे वहाँ बीस की मिल जाएगी, और बढ़िया होटल पे पियेंगे वहाँ सौ की मिलेगी चाय, है तो वही चाय, लेकिन प्लेस की वैल्यू होती है इसलिए अलग अलग हो जाती है। लेकिन ये क्या है? जातीय मान यानी face value, face value, face value वही रहेगी सेम, ठीक है। मान लो भाई दस वाली चिप्स है, आप नॉर्मल दुकान से ले रहे हो, एक अच्छे होटल से ले रहे हो, चिप्स तो वही है सेम, ठीक है, यानी जातीय मान वही रहेगा, इन फेस वैल्यू जैसा फेस दिखता है वो सेम वैसा ही रहेगा। लेकिन स्थानीय वैल्यू क्या है? स्थान के अनुसार वैल्यू उसकी बदल जाती है, वो मैंने बता दिया था कैसे निकालते हैं स्थानीय मान। जातीय मान हमेशा वही होगा। जातीय मान को अंकित मान भी बोलते हैं और इंग्लिश में क्या बोलते हैं? फेस वैल्यू, ठीक है। फेस वैल्यू वही रहेगी। सात का जातीय मान तो क्या हो जाएगा? सात, ये हमारा आंसर होगा। जो पूछा जाए वही आंसर होगा। बोल ले चार का स्थान जातीय मान क्या होगा? तो चार होगा। पूछे दो का जातीय मान क्या होगा? दो होगा। जातीय मतलब फेस वैल्यू, तो फेस वैसे ही रहेगा जैसा दिखता है, ध्यान रखना इस बात का, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या होगा? सात का जातीय मान सात, यानी फेस वैल्यू सात ही है, option C. Question number two seventy, zero point two seven nine five nine four five में सात का जातीय मान क्या है, यानी फेस वैल्यू पता करना है।
जीरो पॉइंट दो सात नौ चार पाँच में सात का जातीय मान पूछा है, ठीक है, फेस वैल्यू। भाई दशमलव वाली संख्याओं का हमने पहले प्लेस वैल्यू निकाला था पीछे क्वेश्चन में, यानी स्थानीय मान निकाला था। स्थानीय मान क्या है भाई? स्थान का मान हर जगह बदल जाता है। दशमलव वाले में कुछ था, सिंपल में कुछ था, अंक आगे पीछे कर दें कुछ था, लेकिन जातीय मान क्या है? फेस वैल्यू, जैसा फेस दिखता है वैसा ही रहेगा। तो इसलिए क्या है, ध्यान रखना ये बात भाई, इसका फेस वैल्यू में कोई प्रभाव नहीं पड़ता दशमलव का, सेम वही रहेगा। सिंपल में वही था सात, और दशमलव वाली में पूछा जाए जातीय मान तो क्या होगा? सात। इसका भी आंसर क्या होगा? सात। यानी फेस वैल्यू जिस अंक की पूछा जाए वही अंक होगा, वो संख्या दशमलव वाली हो या बिना दशमलव की हो, ठीक है, जो पूछा जाए वही अंक क्या होगा उसका जातीय मान यानी फेस वैल्यू। और स्थानीय मान बदल जाता है स्थान के अनुसार, वो मैंने एग्जाम्पल दे दिया था आपको, क्योंकि हर चीज़ की वैल्यू अपने स्थान पे अलग-अलग होती है, ठीक है भाई, यहाँ कुछ उसकी वैल्यू कुछ और है, यहाँ कुछ और है, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? Option D. Question number two seventy one, अट्ठाईस हज़ार छः सौ बयासी में दो के जातीय मानों का अंतर क्या है, यानी फेस वैल्यूज का अंतर बताना भाई, फेस वैल्यू का क्या अंतर है। अट्ठाईस हज़ार छः सौ बयासी, एक तो दो इसमें ये है और एक दो ये है, इनके जातीय मान का अंतर पूछा है। पहले क्या निकाला था हम पीछे हमने क्वेश्चन किए थे उसमें स्थानीय मान का अंतर, भाई स्थान के अनुसार उसकी वैल्यू अलग अलग हो जाती है, लेकिन जातीय मान क्या है, फेस वैल्यू सेम रहेगी, लेकिन स्थानीय मान बदल जाता है। लेकिन जातीय मान यहाँ भी दो का दो ही है और यहाँ भी दो का दो है, अंतर पूछा है तो दो, दो में से दो घटाएं क्या होगा, जीरो हमारा आंसर हो जाएगा। लेकिन स्थानीय मान प्लेस वैल्यू क्या हो जाती है इसका पूछा तो इसका दो आता और इसका स्थानीय मान कितना आता, दो। इसके बाद कितने शून्य अंक हैं, एक दो तीन चार, तो चार शून्य लगा देंगे। ये क्या है स्थानीय मान, इन दोनों का अंतर करते हैं। लेकिन जातीय मान हर जगह सेम रहता है कोई भी अंक का, तो हमारा आंसर क्या होगा, जीरो। यहाँ भी दो होगा और यहाँ भी दो, इसका मान अंतर आएगा zero, option A. Question number two seventy two, छियासी हज़ार चार सौ तीस में चार के स्थानीय मान और जातीय मान का अंतर क्या है। भाई छियासी हज़ार चार सौ तीस, ये चार है, इसका स्थानीय मान और जातीय मान का अंतर पूछा है। भाई स्थानीय मान क्या होगा इसका, भाई यानी प्लेस वैल्यू चार लिखो और इसके बाद जितने भी अंक हैं उतने शून्य लिखो, एक दो, दो अंक है तो दो शून्य लिखो। ये इसका क्या है, स्थानीय मान, यानी प्लेस वैल्यू, ठीक है। और इसका जातीय मान मैंने क्या बताया था, देखो प्लेस वैल्यू है ना, स्थान के अनुसार अलग अलग बदल जाती है। यहाँ है चार तो इसकी वैल्यू कितनी आई, चार सौ। यहाँ पे चार होता तो कितनी वैल्यू आती इसकी, चार का एक अंक है उनचालीस। यहाँ होता छः के स्थान पे चार तो कितने अंक हो जाते हैं, एक दो तीन, तो चार हज़ार इसकी वैल्यू आती। लेकिन जातीय मान यानी फेस वैल्यू हर जगह सेम रहेगी, तो चार का फेस वैल्यू क्या हो जाएगी, फेस वैल्यू चार। अंतर पूछा है तो कितना हो जाएगा, तीन सौ छियानवे। ठीक है, ये था भाई प्लेस वैल्यू और फेस वैल्यू। आज की क्लास में हमने ये सीखा और इसी के साथ हमारा ये टॉपिक कंप्लीट होता है भाई, क्योंकि हमने दो सौ बहत्तर क्वेश्चन किए हैं और लगभग हर टाइप के क्वेश्चन किए हैं। मुझे नहीं लगता कि एग्जाम में इनसे बाहर कुछ पूछा जाएगा Number System से, क्योंकि मैंने हर टाइप का क्वेश्चन आपको करवाया है। ठीक है, तो इसी के साथ ये टॉपिक कंप्लीट है हमारा। मिलते हैं अगली क्लास में, और इनकी PDF है क्वेश्चन की, ये आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। धन्यवाद।